दोस्तो ओनर बैंड 5 में जो कमी थी वो पूरी कर दी गई है और यहाँ पे अपडेट आ गया है SPO2 सेंसर का और यहाँ पे Music Playback का भी अपडेट आ चुका है आप देख सकते हैं यहाँ पे Music Playback का भी अपडेट आ गया है तो इस वीडियो में आपको बताने वाला हो कि किस तरह से काम करता है और किस तरह से आपको अपडेट करना है तो इस तो यहाँ पे ओनर बैंड 5 का अपडेट आ गया है जो कि है SPO2 का अपडेट काफी कमाल का अपडेट है तो अगर आपको नहीं पता है कि SPO2 क्या होता है तो SPO2 stands for peripheral caliper oxygen saturation जो कि एक basically estimate होता है amount of oxygen जो हमारे blood में है उसका जो estimate होता है उसे SPO2 बोलते दोस्तों तो वह sensor इसमें आ गया दोस्तों अपडेट के शरू और इसका जो firmware version है वह है 1.1.0.96 आपको मैं दिखा देता हूं डिवाइसेस में जा करके आपको मैं दिखा देता हूं इसका जो version है वह आप देसकते हैं firmware में जो है यहाँ पर हमें जो option मिल रहा है music control का music playback control का भी option हमें enable कर दिया गया है तो इस update का हमें काफी time से इंतिजार था music playback control का भी option मिल रहा है तो यह काफी बढ़िया है दोस्तों update और आपको मैं दिखाता हूं किस तरह से यह काम करता है तो कुछ इस तरह का SPO2 का update आ गया है और इस इसे चेक करने के लिए आप देख सकते हैं यहाँ पर option आ रहा है तो इसे चेक करेंगे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं और इसमें भी जैसे कि आपको heart rate sensor की तरह भी इसमें हिलना डूलना ज्यादा नहीं है steady state में रहना है तो यह SPO2 का measuring हो रहा है दोस्तों और आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर रिजल्ट आ चुका है 95% का रिजल्ट है 95% यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों 95-96% का रिजल्ट आ चुका है और 97 BPM भी आ रहा है heart rate sensor साथ तो यह काफी अच्छा दोस्तों यह basically estimate बता रहा है कि मेरे blood में कितना oxygen है तो blood oxygen sensory से बोलते हैं यह update आ चुका है और मैं आपको दिखाता हूँ music playback के लिए तो music control चेक करेंगे दोस्तों music control की बात करें दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर music control भी कर सकता है तो यहाँ इसको मैंने play कर दिया है और यहाँ पर pause भी कर सकते हैं और यहाँ पर sound भी plus minus का option है sound भी आप control कर सकत बस इसी update की कमी थी दोस्तों owner band 5 में मैंने पहले भी बताया कि owner band 5 ज्यादा better है मैं me band 4 से बस इसी update की कमी थी वो भी update दे दिया गया है बस इससे दो महिना ही हुआ है launch हुए और सारा update इसमें आ चुका दोस्तों तो आप ही जाए फटा-फट से update कर लिजे और इसको use केजे तो अब अगर आप चूज करना चाहें me band 4 और owner band 5 में तो definitely owner band 5 ज्यादा better है क्योंकि इसकी accuracy कमाल की है दोस्तों और इसकी build quality और जो look है वो काफी कमाल की दोस्तों तो आप ज़रूर से इसे ले सकते है owner band 5 को और अभी me band 4 और owner band 5 same price में मिल रहा है दोस्तों तो आप ज़रूर इंडे सेल है और great इंडे फेस्टीवल सेल है दोनों में ही आपको बहुत ही कमाल के offers देखने को मिल रहे है तो बस दोस्तों यह अपडेट था जिसके बारे मुझे बतारा था तो मैंने आपको बता दिया है तो आप जरूर सुझा करके अपडेट कर सकते हैं उमीद करता हू दोस्तों आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो अची लगी है तो वीडियो को लाइक जरूर करें शेयर करें हमारे चैनलों को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धिनवाद दोस्तों मिलता हूँ आपसे फिर वीडियो में तब तक के लिए खुश रहें सलामत रहें बाई जैहिंद